Hello everyone, good morning to all of you and welcome to online study point. दोस्तों आज है 21 जून और आज की इस वीडियो में हम 21 जून से रिलेटेड करंट अफेयर के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कवर करेंगे, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। और यदि आप लोगों को इस वीडियो की PDF चाहिए तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि आप लोगों को हमारे किसी भी नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। और मैंने आप लोगों को कल भी बताया था कि कल यानी कि संडे के दिन Online Study Point के द्वारा जीके के यानी कि सामान्य ज्ञान के 500 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का एक वीडियो अपलोड होने वाला है शाम को 7 बजे, और इस एक ही वीडियो में जीके के 500 क्वेश्चन कवर कराए जाएंगे, तो ये वीडियो आप देखना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। हाल ही में विश्व शरणार्थी दिवस ये कब मनाया गया है, यानी कि वर्ल्ड रिफ्यूजी डे, तो ये भी हाल ही में मनाया गया है 20 जून को। और ये दिवस क्यों मनाया जाता है, यानी कि इस दिवस को मनाए जाने का पर्पस क्या है, तो देखिए जो शरणार्थी होते हैं, शरणार्थियों का समाज के प्रति जो भी कंट्रीब्यूशन है उसे याद करने के उपलक्ष्य में ये दिवस मनाया जाता है। और इस बार जो वर्ल्ड रिफ्यूजी डे मनाया गया है इसकी थीम क्या रही थी, तो इसकी थीम थी एवरी एक्शन काउंट्स। तो थीम भी आप याद रखेंगे। अच्छा, यहाँ पे जो टर्म लिखा है रिफ्यूजी, या इसे आप कहते हैं शरणार्थी, इसकी डेफिनेशन क्या है? देखिए जो यूनाइटेड नेशन है यानी कि संयुक्त राष्ट्र, इसने 1951 में शरणार्थी की यानी कि रिफ्यूजी की एक परिभाषा दी थी। और यूनाइटेड नेशन के अनुसार जो रिफ्यूजी हैं ये वे व्यक्ति होते हैं जो कि जाति, धर्म, नेशनलिटी या इसे आप कह सकते हैं राष्ट्रीयता या किसी अन्य उत्पीड़न के कारण अपने घर या देश से भाग जाते हैं, वे कहलाते हैं रिफ्यूजी। और ये जो वर्ल्ड रिफ्यूजी डे है ये मनाया जाता है यूनाइटेड नेशन के द्वारा। यूनाइटेड नेशन की यदि हम बात करें तो स्थापना हुई थी 24 अक्टूबर 1945 को, और इसलिए 24 अक्टूबर को हम मनाते हैं यूनाइटेड नेशन डे के रूप में। हेडक्वार्टर कहाँ स्थित है? न्यूयॉर्क में। प्रेजेंट टाइम में इसके हेड कौन है? तो ये हैं एंटोनियो गुटेरस, और एंटोनियो गुटेरस ये बिलोंग करते हैं पुर्तगाल से। यूनाइटेड नेशन की कुल मेंबर कंट्रीज़ है 193, और जो 193rd member country है ये है दक्षिणी सूडान। तो ये भी आप याद रखेंगे। अब यदि हम बाकी ऑप्शन को डिस्कस करें तो फोर्टीन्थ ऑफ जून को मनाया गया है वर्ल्ड ब्लड डोनर डे, जिसकी थीम रही थी सेव ब्लड सेव लाइफ्स। 16 जून को मनाया गया है international day of family remittance, और 18 जून को मनाया गया है सस्टेनेबल गैस्ट्रोनॉमी डे, और अब 20 जून को मनाया गया है वर्ल्ड रिफ्यूजी डे। तो ये सभी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है, हाल ही में किस केंद्रीय मंत्री ने R and D portal Satyabhama launch किया है? तो देखिए ये पोर्टल अभी हाल ही में लॉन्च किया गया है प्रहलाद जोशी जी के द्वारा। और यहाँ पर जो ये पोर्टल लिखा है सत्यभामा, यहाँ पर इसकी फुल फॉर्म बनती है। फुल फॉर्म है साइंस एंड टेक्नोलॉजी योजना फॉर आत्मनिर्भर भारत in mining advancement, ये है इसकी फुल फॉर्म। और ये जो पोर्टल लॉन्च किया गया है, इस लॉन्च किए गए पोर्टल से एग्जीक्यूशन में एफिशिएंसी यानी कि दक्षता बढ़ेगी। और देखिए ये जो पोर्टल है, इस पोर्टल के माध्यम से परियोजनाओं की ऑनलाइन निगरानी रखी जा सकेगी, साथ ही परियोजनाओं के जो भी प्रस्ताव होंगे उन्हें भी ऑनलाइन जमा किया जा सकेगा। और इसी पोर्टल को लॉन्च किया है प्रहलाद जोशी जी ने। यदि हम बात करें प्रहलाद जोशी जी की, जो कि प्रेजेंट टाइम में हमारे कोल एंड माइन मिनिस्टर हैं, इनकी कॉन्स्टिट्यूंसी क्या है? धारवाड़, कर्नाटक। यदि हम बात करें प्रहलाद सिंह पटेल की, जो कि प्रेजेंट टाइम में हमारे टूरिज्म मिनिस्टर हैं, इनकी कॉन्स्टिट्यूंसी है दमोह, मध्य प्रदेश। और इनके द्वारा भी हाल ही में इंडियन कल्चर पोर्टल लॉन्च किया गया है। यदि हम बात करें रमेश पोखरियाल जी की, तो ये प्रेजेंट टाइम में हमारे एचआरडी मिनिस्टर हैं, इनकी कॉन्स्टिट्यूंसी है हरिद्वार, उत्तराखंड। और इनके द्वारा भी हाल ही में कर्तव्य पोर्टल और युक्ति पोर्टल लॉन्च किया गया है। और युक्ति पोर्टल की मैंने आप लोगों को फुल फॉर्म भी बताई थी, young India combating COVID nineteen with knowledge, technology and innovation, ये है युक्ति पोर्टल की फुल फॉर्म। नरेंद्र सिंह तोमर जी, जो कि प्रेजेंट टाइम में हमारे केंद्रीय कृषि मंत्री हैं, इनकी कॉन्स्टिट्यूंसी क्या है? मुरैना, मध्य प्रदेश। और इनके द्वारा भी हाल ही में किसान रथ मोबाइल ऐप लॉन्च किया गया है, तो ये सभी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य ने नीट की परीक्षा को पास करने वाले छात्रों को 10% का आरक्षण देने की घोषणा की है? तो देखिए ये घोषणा की गई है अभी हाल ही में तमिलनाडु गवर्नमेंट के द्वारा। और जो ये स्कीम है ये गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट में पढ़ने वाले स्टूडेंट के लिए है। जो स्टूडेंट नीट की परीक्षा को क्वालिफाई करेंगे उन्हें 10% का रिजर्वेशन दिया जाएगा तमिलनाडु गवर्नमेंट के द्वारा। देखिए ये जो एग्ज़ाम है ये मेडिकल के स्टूडेंट देते हैं। नीट की फुल फॉर्म होती है national eligibility cum entrance test, और इसी पर 10% का आरक्षण देने की घोषणा की है तमिलनाडु गवर्नमेंट ने। तो मैप में देख लेते हैं तमिलनाडु की लोकेशन, ये किन किन राज्यों के साथ बॉर्डर शेयर कर रहा है। मैप थोड़ा ब्लर हो गया है। तो देखिए तमिलनाडु की यदि हम बात करें तो राजधानी क्या है? चेन्नई। और इसी चेन्नई में हेडक्वार्टर स्थित है टीवीएस का, जिसके ब्रांड एम्बेसडर हैं महेंद्र सिंह धोनी, मुख्यमंत्री हैं पिनरई विजयन, गवर्नर है आरिफ मोहम्मद खान। यहाँ से लोकसभा सीटें आती हैं 39, जबकि राज्यसभा सीटों की संख्या है कुल 18। यदि आप करंट से रिलेट करेंगे तो कुछ समय पहले ही तमिलनाडु के डिंडीकुला ताला और कडांगी साड़ी को जीआई टैग दिया गया है। साथ ही कुछ इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है जैसे कि Anamalai tiger reserve, Mudumalai national park और मुकुर्थी नेशनल पार्क, ये सभी स्थित है तमिलनाडु में ही। तमिलनाडु से रिलेटेड एक मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है जो कि करंट से रिलेटेड है, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग लागू करने वाला भारत का पहला राज्य ये तमिलनाडु ही है। नेक्स्ट है, हाल ही में एशियाई फुटबॉल परिसंघ ने 2022 के महिलाएं एशियाई कप की मेजबानी का अधिकार किस देश को दिया है? तो ये अधिकार दिया गया है अपने देश भारत को, यानी कि 2022 में जो महिलाओं का एशियाई कप होगा इसे होस्ट करेगा अपना देश भारत। और देखिए जो एएफसी है, एएफसी यानी कि एशियन फुटबॉल कॉन्फेडरेशन, इसने 1979 के बाद पहली बार भारत को महिला एशियाई कप की मेज़बानी का अधिकार दे दिया है और भारत इसे होस्ट करेगा 2022 में। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं एएफसी के बारे में। तो इसकी फुल फॉर्म अभी मैंने बताई है, एशियन फुटबॉल कॉन्फेडरेशन। इसकी स्थापना हुई थी 8 मई उन्नीस सौ चौवन में। हेडक्वार्टर कहाँ स्थित है? कुआलालंपुर, मलेशिया में। और प्रेसिडेंट है सलमान बिन इब्राहिम अल खलीफा। तो ये आप याद रखेंगे। अब यदि हम बाकी ऑप्शन को डिस्कस करें तो जापान की जो कैपिटल है टोक्यो, यहीं पर टोक्यो ओलंपिक 2021 आयोजित किए जाएंगे। ये इसी वर्ष होने थे लेकिन कोविड नाइन्टीन के कारण अगले वर्ष तक के लिए पोस्टपोन कर दिए गए हैं। चाइना का एक शहर है हांगझू, और इसी हांगझू शहर में एशियन गेम्स आयोजित होंगे 2022 में। और मैंने आप लोगों को दो दिन पहले बताया था जो बहरीन है ये 2021 में चौथे एशियाई युवा पैरा गेम्स की मेजबानी करने जा रहा है। भारत से रिलेटेड एक और फैक्ट आप याद रख सकते हैं, जो आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप होगा पुरुषों का, इसे होस्ट करेगा भारत 2023 में, जबकि महिलाओं का जो क्रिकेट वर्ल्ड कप होगा 2021 में, इसे होस्ट करेगा न्यूजीलैंड। नेक्स्ट है, हाल ही में किस देश की संसद ने उत्तराखंड के पिथौरागढ़ जिले में भारतीय क्षेत्र पर दावा करने वाले नक्शे को मंजूरी दे दी है? तो देखिए ये मंजूरी दी गई है अभी हाल ही में नेपाल के द्वारा। अभी भारत का नेपाल और चाइना दोनों के साथ ही वाद विवाद चल रहा है और इसी बीच भारतीय क्षेत्र पर दावा करने वाले नक्शे को नेपाल की संसद ने मंजूरी दे दी है। अच्छा, नेपाल की संसद का नाम क्या है? तो ये है राष्ट्रीय पंचायत, जिसके द्वारा ये मंजूरी दी गई है। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं नेपाल के बारे में। आप देख सकते हैं इसकी लोकेशन। देखिए नेपाल स्थित है एशिया महाद्वीप में और ये भारत के साथ बॉर्डर शेयर करता है। और कितने भारतीय राज्यों के साथ बॉर्डर शेयर करता है? तो उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, सिक्किम और वेस्ट बंगाल, इन सभी राज्यों के साथ बॉर्डर शेयर करता है। इसकी कैपिटल क्या है? तो ये है काठमांडू, और काठमांडू में ही हेडक्वार्टर स्थित है सार्क का। यहाँ की प्रेसिडेंट कौन है? तो ये हैं विद्या देवी भंडारी। प्राइम मिनिस्टर हैं केपी शर्मा ओली। और नेपाल में ही स्थित है माउंट एवरेस्ट, जिसे नेपाल में सागर माथा के नाम से भी जाना जाता है। और यदि आप करंट से रिलेट करेंगे तो देखिए दिसंबर 2019 की ही बात है, जो दक्षिण एशियाई खेल आयोजित किए गए थे ये नेपाल में ही आयोजित किए गए थे, जिसमें कि टॉप किया था भारत ने, दूसरे स्थान पर रहा था नेपाल और तीसरे स्थान पर रहा था श्रीलंका। साथ ही भारत और नेपाल के बीच एक एक्सरसाइज होती है जिसका नाम है सूर्य किरण, तो ये भी आप याद रखेंगे।
नेक्स्ट है, हाल ही में राष्ट्रीय लोक वित्त एवं नीति संस्थान, इसका चेयरमैन किसे नियुक्त किया गया है? तो ये भी हाल ही में नियुक्त किए गए हैं उर्जित आर पटेल, जो कि आरबीआई के पूर्व गवर्नर रह चुके हैं और इन्होंने स्थान लिया है विजय केलकर जी का। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं एन I P F P के बारे में। तो यहाँ पर इसकी फुल फॉर्म बनती है National Institute of Public Finance and Policy. इसकी स्थापना हुई थी 1976 में, हेडक्वार्टर स्थित है नई दिल्ली में। और देखिए जो एन I P F P है ये वित्त मंत्रालय के अंतर्गत एक स्वायत्त अनुसंधान संस्थान यानी कि एक ऑटोनोमस रिसर्च इंस्टीट्यूट है और इसी के चेयरमैन बने हैं उर्जित आर पटेल। देखिए जो उर्जित पटेल हैं ये आरबीआई के किस क्रम के गवर्नर थे? तो ये थे चौबीसवें क्रम के। रघुराम राजन ये थे तेईसवें क्रम के गवर्नर और अभी हाल ही में आरबीआई के जो पच्चीसवें क्रम के गवर्नर हैं ये हैं शक्तिकांत दास। देखिए जो रघुराम राजन जी हैं इन्हें अभी हाल ही में आईएमएफ यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के सलाहकार समूह का मेंबर नियुक्त किया गया है। यदि हम बात करें शक्तिकांत दास जी की तो हाल ही में इन्हें National Banker of the Year 2020 के खिताब से नवाजा जा चुका है। यहाँ पर एक ऑप्शन बच रहा है विजय केलकर जी। तो देखिए अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है कि विजय केलकर समिति ये किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है कर सुधारों से यानी कि टैक्स रिफॉर्म से। तो ये भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है, हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने किस राज्य में शुरू होने वाले भगवान जगन्नाथ की यात्रा पर रोक लगा दिया है? तो ये रोक लगाया गया है ओडिशा में शुरू होने वाले जगन्नाथ जी की यात्रा पर। देखिए ये जो यात्रा है ये ओडिशा के पुरी में तेईस जून से स्टार्ट होने वाली थी, लेकिन अब इस पर रोक लगाया गया है। और क्यों लगाया गया है तो आप सभी जानते हैं भारत में कोरोना संकट चल रहा है और कोरोना के जो केस है ये हर राज्य में बढ़ते ही जा रहे हैं और ऐसे में अगर ये यात्रा निकाली जाती है तो स्वाभाविक है कि भीड़ भी जमा होगी और ऐसे में लोग सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान नहीं रखेंगे। तो इससे होगा क्या कि कोरोना का खतरा बढ़ने की संभावना रहेगी। तो लोगों की सेफ्टी को ध्यान में रखते हुए सुप्रीम कोर्ट ने यह फैसला किया है कि जगन्नाथ जी की जो यात्रा है ये अब नहीं निकाली जाएगी। तो जगन्नाथ जी की यात्रा ये रिलेटेड है ओडिशा से, तो इसके बारे में जान लेते हैं। ओडिशा को आप मैप में देख सकते हैं, ये किन किन राज्यों के साथ बॉर्डर शेयर कर रहा है। ओडिशा की यदि हम बात करें तो राजधानी क्या है? भुवनेश्वर, और भुवनेश्वर में ही स्थित है लिंगराज मंदिर और कलिंगा स्टेडियम। मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक, जिन्हें कुछ समय पहले ही पेटा इंडिया के द्वारा person of the year award से सम्मानित किया जा चुका है। गवर्नर है गणेशी लाल। लोकसभा सीटें हैं 21, राज्यसभा सीटें हैं 10, विधानसभा सीटें आती हैं कुल एक नेशनल पार्क की यदि हम बात करें तो सिमलीपाल नेशनल पार्क और भीतरकनिका नेशनल पार्क, ये दोनों ही स्थित है ओडिशा में ही, तो ये भी आप याद रखेंगे। और अभी तक यदि आप लोगों ने Online Study Point के GK ब्रह्मास्त्र PDF को परचेस नहीं किया है तो इसकी लिंक अभी भी ओपन है। इस मास्टर PDF में हिस्ट्री, पॉलिटी, जियोग्राफी, इकोनॉमी और करंट अफेयर के सभी टॉपिक कवर कराए गए हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में एडीबी ने वित्तीय वर्ष 2021 के लिए इंडिया की जीडीपी कितने प्रतिशत फोरकास्ट की है? तो देखिए 2021 में इंडिया की जीडीपी फोरकास्ट की गई है चार प्रतिशत। किसके द्वारा फोरकास्ट की गई है? एडीबी के द्वारा। तो इसके बारे में जान लेते हैं। एडीबी यानी कि एशियन डेवलपमेंट बैंक, इसकी स्थापना हुई थी 19 दिसंबर उन्नीस सौ छाछठ में। हेडक्वार्टर कहाँ स्थित है? मनीला, फिलीपींस में। प्रेसिडेंट हैं मात्सुगु असकावा। ये कुछ समय पहले ही बनाए गए हैं। अच्छा, एडीबी की मेंबर कंट्रीज़ कितनी हैं? तो कुल अड़सठ मेंबर कंट्रीज़ हैं और जो सिक्सटी एट्थ मेंबर कंट्री है ये है नीयू। और नीयू से आप लोगों को कुछ याद आना चाहिए क्योंकि ये है करंट से रिलेटेड। देखिए जो ये नीयू है ये विश्व का पहला डार्क स्काई नेशन बना है और यही है एडीबी का सिक्सटी एट्थ मेंबर, तो ये भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है, हाल ही में कौन सा देश संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद या इसे आप कह सकते हैं यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल, इसका अस्थायी सदस्य बना है? तो ये भी हाल ही में बना है अपना देश भारत। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के बारे में। तो देखिए ये यूनाइटेड नेशन यानी कि संयुक्त राष्ट्र का ही एक हिस्सा है। इसकी स्थापना हुई थी 1945 में। कुल मेंबर कंट्रीज़ है पंद्रह। और देखिए पंद्रह मेंबर कंट्रीज़ में जो पांच मेंबर कंट्रीज़ हैं ये हैं स्थायी और दस हैं अस्थायी। जो पांच स्थायी कंट्रीज़ हैं ये हैं चाइना, फ्रांस, रसिया, यूके और यूएसए। और यदि हम बात करें अस्थायी मेंबर कंट्रीज़ की तो इसमें भारत शामिल हो गया है और भारत के अलावा आयरलैंड, मैक्सिको और नॉर्वे ये भी शामिल हुए हैं, लेकिन हमको भारत का याद रखना है। और देखिए भारत जो है ये इसके अस्थायी सदस्य के रूप में दो साल के लिए नियुक्त किया गया है। अब यदि हम बात करें कि संयुक्त राष्ट्र में भारत के स्थायी प्रतिनिधि कौन हैं, तो ये कुछ समय पहले ही बनाए गए हैं टी एस तिरुमूर्ति। मैंने आप लोगों को पढ़ाया भी था, तो ये भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है, हाल ही में मलयालम फिल्म डायरेक्टर का भी हाल ही में निधन हो गया है, इनका नाम क्या था? तो देखिए दिग्गज मलयालम डायरेक्टर के आर सच्चिदानंदन, इनका भी हाल ही में निधन हो चुका है। और 2015 में इनके द्वारा डायरेक्ट की हुई पहली फिल्म आई थी जिसका नाम था अनारकली, तो इनका नाम आप याद रखेंगे। और दो एक्टर का नाम न्यूज़ चैनलों में चर्चे में है जिनका भी हाल ही में निधन हुआ है। कुछ समय पहले ही मैंने आप लोगों को बताया था कन्नड़ एक्टर के बारे में जिनका नाम है चिरंजीवी सिरजा। इनका निधन अभी हाल ही में उनतालीस वर्ष की आयु में हार्ट अटैक के कारण हुआ है। और जो बॉलीवुड के काफ़ी बेहतरीन एक्टर थे सुशांत सिंह राजपूत, इनका भी अभी हाल ही में निधन हुआ है। यदि हम बाकी ऑप्शन को डिस्कस करें तो राजमोहन वोहरा यानी कि लेफ्टिनेंट जनरल राजमोहन वोहरा का निधन अभी हाल ही में कोविड नाइन्टीन के कारण हुआ है और इन्हें महावीर चक्र से भी सम्मानित किया जा चुका है। हीरा सिंह राणा तो ये उत्तराखंड के लोकप्रिय लोक गायक थे। और यदि हम बात करें अतुल श्रीवास्तव की तो देखिए ये थे सेल के डायरेक्टर यानी कि steel authority of India limited, इसके डायरेक्टर थे अतुल श्रीवास्तव और इनका भी अभी हाल ही में निधन हो चुका है। कल मैंने आप लोगों से पूछा था सीबीएसई के नए अध्यक्ष कौन बने हैं, तो इसका राइट आंसर था मनोज आहूजा, इन्होंने रिप्लेस किया है अनीता करवाल को। अब आप लोगों के लिए आज का सवाल है, हाल ही में स्विट्जरलैंड में इंडिया के नेक्स्ट एम्बेसडर कौन बने हैं? तो ये क्वेश्चन भी 10-12 दिन पुराना ही है, यदि आप लोगों को याद होगा तो इसका आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिएगा और वीडियो को एटलीस्ट एक स्टडी रिलेटेड रूप में शेयर जरूर करिएगा। तो आज के लिए इतना ही, thank you so much.